आज हम आपको दिखा रहे हैं जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की लापरवाही पर आधारित एक खास रिपोर्ट, जहां एक और महामारी के इस दौर में आम जनता को बचाने के लिए प्रशासन द्वारा मास्क का नियमित इस्तेमाल करने की हिदायत दी जा रही है और उसका पालन न करने पर भारी चालान भी काटा जा रहा है। वहीं जम्मू में स्वच्छता का ढिंढोरा पीट रही जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के स्वच्छता अभियान का एक ऐसा वीडियो सामने आया है जिससे ये साफ झलक रहा है कि इन बड़े बाबुओं को अपनी जान की परवाह तो है, लेकिन दिन रात एक कर जनता की सेवा में लगे गरीब सफाई कर्मचारियों का बिल्कुल भी ख्याल नहीं है और ना ही उनके परिवार वालों की चिंता। ये मामला है जम्मू के प्रसिद्ध जीवल चौक का, जहां खराब मौसम की चेतावनी के चलते नालों की सफाई का काम जारी है। लेकिन ध्यान से देखिए इन मजदूरों को, जिन्हें जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन द्वारा ना ही मास्क उपलब्ध करवाए गए हैं और ना ही ग्लव्स। देखें कैसे ये कर्मचारी अपनी जान पर खेलकर नंगे हाथों से नालों से मलबा निकाल रहे हैं, जबकि पास खड़े जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के अधिकारी तमाशा देख रहे हैं। और तो और इस पूरे घटनाक्रम के दौरान पास खड़े वार्ड नंबर 14 के कॉरपोरेटर भी बिना मास्क के लीडरी कर रहे हैं। ये वही लोग हैं जो दावा करते हैं कि इन्होंने अपनी कॉरपोरेशन में काम करने वाले कर्मचारियों को मास्क, ग्लव्स और सैनिटाइजर बांटे थे। देखिए मौके पर तैनात ये ट्रैफिक पुलिसकर्मी भी कैसे बिना मास्क के ड्यूटी कर रहे हैं। ऐसे में अगर इन कर्मचारियों को कोरोना हो जाता है तो क्या जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन इसकी जिम्मेदारी लेगा? इस कारनामे से प्रशासन का दोगलापन भी साफ दिखाई देता है कि जहां एक ओर कोरोना के नाम पर मंदिरों में जाने पर पाबंदी लग जाती है, पार्कों में घूमने की आज़ादी छिन जाती है, और तो और लोगों के आस्था का प्रतीक माने जाने वाली बाबा अमरनाथ जी की यात्रा और मचेल यात्रा तक को स्थगित कर दिया जाता है। वहीं दिन दिहाड़े खुली आंखों के सामने कोरोना को निमंत्रण देने वाली ऐसी घटनाओं का प्रशासन अगर ऐसे ही नज़रअंदाज करता रहा तो आप इसे क्या कहेंगे?